नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Stocks Bazaar में। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बेहतरीन शेयर जो कि काफ़ी बेहतरीन रिटर्न दिया अपने इन्वेस्टर को, आगे भी आपको काफ़ी बेहतरीन रिटर्न इसमें मिल सकता है, वह है मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड। देखिए इसके मार्केट कैप की बात करें दो लाख अट्ठाईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। काफ़ी बेहतरीन, काफ़ी सॉलिड कंपनी है, एक ब्लू चिप कंपनी है जिसपे आप इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। अगर आप ऑटोमोबाइल सेक्टर आने वाले समय में अगर कंपनी अच्छा करती है, अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाती है, तो निश्चित रूप से ये स्टॉक्स काफ़ी बेहतरीन है। अभी जैसा कि टाटा मोटर्स और मारुति सुजुकी इलेक्ट्रिक व्हीकल पे काम करना शुरू कर दिया है, तो आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट करके चल सकते हैं। अगर कंपनी के फंडामेंटल पैरामीटर्स की बात करें तो देखिए यहाँ पर प्रमोटर्स का होल्डिंग 56% है, कोई भी शेयर प्लेज नहीं है, डेट इक्विटी बिल्कुल जीरो है, मतलब कंपनी के ऊपर लगभग निग्लिजिबल डेट है और रिजर्व अच्छा खासा है 52,000 करोड़ का। तो देखिए हर पैरामीटर्स पे कंपनी आपको काफ़ी सॉलिड दिखेगी। टॉप लाइन ग्रोथ की बात करें, सेल्स उनतीस हज़ार करोड़ का था 2010 में, जो कि बढ़ करके हो चुका है 70,000 करोड़ का 2021 पे। नेट प्रॉफिट की बात करें 2600 करोड़ का था 2010 में, जो कि बढ़कर के हो चुका है 4300 करोड़ का 2021 में। तो काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर टॉप लाइन और बॉटम लाइन ग्रोथ है कंपनी में। शेयर कैपिटल की बात करें 144 करोड़ का था 2010 में, बढ़कर के हो गया एक सौ इक्यावन करोड़ का 2021 में। आ, बात करें रिजर्व का तो 12,000 करोड़ से रिजर्व बढ़कर के हो गया 52,000 करोड़ का, और वहीं डेट जो है कंपनी का वो 900 करोड़ से घट करके मात्र यहाँ पर 221 करोड़ का हो चुका है। तो काफ़ी ज़्यादा डेट यहाँ पर डिक्रीज हुआ है। कैश फ्लो की बात करें तो ऑपरेटिंग एक्टिविटी से हमेशा कंपनी ने कैश फ्लो जनरेट किया है। वहीं नेट कैश फ्लो की बात करें, नेट कैश फ्लो भी कंपनी का ओवरऑल पॉजिटिव रहा है। तो हर पैरामीटर्स में देख सकते हैं कंपनी काफ़ी सॉलिड दिख रही है। वहीं इन्वेस्टर की बात करें, प्रमोटर्स का जो स्टेक है 56% है, एफ आई का स्टेक मात्र 23%, डी आई का स्टेक मात्र 15%। तो यहाँ पर जो अच्छा खासा यहाँ पर डी आई अपना स्टेक बढ़ाया है पिछले दो सालों में, एफ आई भी अपना स्टेक बढ़ा रहा है, और प्रमोटर्स का स्टेक यहाँ पर जो है काफ़ी बेहतरीन है, 56% है। तो ऐसे ब्लू चिप कंपनियों में प्रमोटर स्टेक अच्छा खासा है इस कंपनी में। पब्लिक का स्टेक देखिए मात्र 4% है। ऐसे बेहतरीन स्टॉक में आपको पब्लिक स्टेक जनरली काफ़ी कम देखने मिलेंगे। तो कंपनी फंडामेंटल रूप से काफ़ी सॉलिड है, काफ़ी बेहतरीन है। अब हम टेक्निकल चार्ट पर चलेंगे और जो रिसेंट सपोर्ट और रेसिस्टेंस होगा और साथ ही साथ किस लेवल के बाद आपको बेहतरीन मोमेंटम दिख सकता है उसको डिस्कस करेंगे और लॉन्ग टर्म में दिखाएंगे कंपनी काफ़ी सॉलिड रिटर्न अपने इन्वेस्टर को जनरेट करके दिया है। अब देखिए यहाँ पर शॉर्ट टर्म की बात करें तो जैसे कोई गिरावट होता है, रिवर्सल दिखता है, तो आप आंख बंद करके इस स्टॉक को बाय करके चल सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर ये कैंडल ग्रीन बना, गिरावट के बाद यहाँ पर आप बाय कर सकते थे, अच्छा खासा यहाँ पर रिटर्न मिलता। फिर यहाँ पर देखिए स्टॉक में गिरावट हो रही है, स्टॉक अभी भी काफ़ी चीप वैल्यूएशन पे उपलब्ध है। जैसे यहाँ पर गिरावट होता है, जैसे रिवर्सल दिखेगा, ग्रीन कैंडल बनना शुरू होगा, आप इसको बाय करके चल सकते हैं। देखिए स्टॉक जो है अपना ऑल टाइम हाई 9000 का लगा चुका है और अभी मात्र 7500 पर आपको मिल रहा है, तो काफ़ी ज़्यादा मतलब चीप वैल्यूएशन पे ये स्टॉक्स आपको मिल रहा है। और वही बात करें, देखिए यहाँ पर 2020 का गिरावट में स्टॉक्स मात्र था 3900 का, तो अभी भी देखिए यहाँ पर अच्छा खासा रिटर्न है। जैसे हम ब्लू चिप स्टॉक्स में 20% का कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट लेकर चलते हैं तो यहाँ पर 20% की बात करें तो यहाँ पर अच्छा खासा 20% से ज़्यादा का रिटर्न मिल रहा है इन्वेस्टर को। साथ साथ इसमें हमें सिक्योरिटी मिलता है कि हम किसी भी लेवल पे इन्वेस्ट कर सकते हैं और जैसे आ, हमारा स्टॉक्स मूव करता है तो हम वहाँ पर अपना एलोकेशन जो है, अपना इन्वेस्टमेंट जो है उसको बढ़ा सकते हैं। अब बात करें शेयर प्राइस का, तो इसका ऑल टाइम हाई जो है वो है 9900 का। मतलब यहाँ पर 10,000 को जब तक ये क्रॉस नहीं करता है तब तक हमें कोई बड़ा मोमेंटम इसमें देखने नहीं मिलेगा। तो जितना हो सके गिरावट में हर डीप पे आप इस स्टॉक्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। देखिए ये स्टॉक जो है काफ़ी बेहतरीन है, काफ़ी सॉलिड फंडामेंटल्स वाले हैं, साथ ही साथ काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे ये स्टॉक्स अभी आपको मिल रहा है। तो इस वैल्यूएशन पे आप इस स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ऐड करके चल सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर फर्स्ट टारगेट की बात करें तो फर्स्ट टारगेट हम इस पे जो लेकर चलेंगे वो होगा 8300 का। और वहीं पर जो इसमें इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है वो है 6500। अगर 6500 को ये ब्रेक कर देता है, निश्चित रूप से स्टॉक्स जो है एक बहुत ही ज़्यादा नीचे का डाउन साइड जो मोमेंटम है वो दिखा सकता है। तो 6500 इसमें इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। अगर आप यहाँ पर बाय करते हैं तो आ, उसके नीचे जो स्टॉक में मतलब वो डाउन ट्रेंड में चला जाएगा तो लंबे समय तक स्टॉक जो अंडर परफॉर्म रह सकता है। तो जो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल होता है उसके नीचे जाने पर हमें बाय करने में कोई इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि स्टॉक हो सकता है लंबे समय तक परफॉर्म ना करे। तो यहाँ पर जो ट्रेंड है अभी ओवरऑल साइडवेज है स्टॉक्स का। स्टॉक्स ना तो बुलिश है, अभी साइडवेज मोमेंटम है, देख सकते हैं कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे आ, ये जिग जैग मोशन कर रहा है। तो यहाँ पर आप नीचे जैसे गिरता है रिवर्सल का साइन जब दिखेगा वहाँ पर बाय कर सकते हैं, या थोड़े से स्टॉक अगर आपको इस स्टॉक में बाय ही करना है तो थोड़ा स्टॉक्स अभी बाय कर सकते हैं, और जैसे गिरावट के बाद रिवर्सल दिखेगा तो वहाँ पर अपना एलोकेशन जो है, अपना इन्वेस्टमेंट जो है उसको बढ़ा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ऐसे ही बेहतरीन एजुकेशन इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।